Hello students, myself Bhagwat Singh Udawat, team physics CLC Sikar. आज अपन डिस्कस करेंगे इको फिजिक्स का सेकंड पेपर। टॉपिक है relative motion and two dimensional motion, जिसके अंदर प्रोजेक्टाइल मोशन, रिवर प्रॉब्लम वो अपन सब कवर करेंगे। मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, a ball is hit by batsman at angle 37 degree as shown in the figure. The man standing at P should run at what minimum velocity so that he catches the ball before it strikes the ground. Assume that the height of the man is negligible in comparison to the maximum height of the projectile. Question और बहुत सिंपल सा ये क्वेश्चन ये है कि एक बैट्समैन ने बॉल को हिट किया है, बॉल की वेलोसिटी गिवन है that is 15 metre per second, angle of projection है 37 डिग्री। एक पर्सन यहाँ पर खड़ा है और ये है एक्चुअली बॉल का पाथ जो कि यहाँ पर गिरेगी। सो बेसिकली इसको यहाँ पर इसको कैच करना है। तो सिंपल सी बात यह है कि जिस टाइम पर इसको हिट करे उस समय ये भी यहाँ से रन होना लग जाए, ठीक है। तो बेसिकली इसका टाइम ऑफ फ्लाइट और इसका टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो लेट ये जो P है, इस P पर इसकी वेलोसिटी है v, ये यदि टाइम t लगाता है because time of flight वो है, वो कितना होना चाहिए 9। Now v time of flight का फॉर्मूला है two u sine theta divide by g is equal to 9। Now आपको u given है 15, sin 37, sin 37 g, आप जब इसका वैल्यू पुट करोगे तो आप वैल्यू पुट करने पर इसका आंसर आ जाएगा 5 metre per second. Okay, next now second question. Second question है, the particle is projected from the ground with an initial velocity 20 meter per second at angle of 30 degree with the horizon. आपको ये बोला गया है कि एक बॉल को यहां से प्रोजेक्ट किया है with velocity 20 meter per second, angle है 30 degree with horizontal. The magnitude of change in velocity in time interval from t equal to 0 to two point, uh, 0.5 second. आपको पूछा है change in velocity. Now velocity यदि चेंज का फॉर्मूला की बात की जाए that will be V final minus V initial. इसके एक्चुअली क्वेश्चन करने के दो मेथड होते हैं, मैं एक सिंपल सा पहले ये मेथड बता देता हूँ। तो v final को मैं लिख सकता हूँ, अपन को पता है कि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है जो vx है वो कांस्टेंट रहेगी, तो मैं इसको ऐसे लिख लिखता हूँ vx that is i cap plus u y minus g t j cap, that is your v final, because x direction की वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं आएगा, v जो है वो y direction में सिर्फ चेंज होगा। और इनिशियल वेलोसिटी है वो है v x i cap plus u y j cap. अब आप इसको यदि सॉल्व करते हो तो अपने पास डेल्टा v आ जाएगा g into T, और g का वैल्यू आपको पता ही है, g है 10, वो आपको दे रखा है, टाइम है 0.5, तो अपने पास ये वाला आ गया। Okay, next question number third, a particle is projected from the ground at angle theta with the horizontal with initial velocity, initial speed of u, time after which the velocity vector of the projectile is perpendicular to initial velocity. ये क्वेश्चन है कि दोनों वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी और किसी टाइम पर वेलोसिटी है वो परपेंडिकुलर होगी, तो वो टाइम क्या है। आपको पूछा time after which velocity is perpendicular, तो बेसिकली आपको क्या करना है, v dot u is equal to zero. ये प्रोजेक्टाइल और वेक्टर दोनों का कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन है, अपन दोनों को यूज करना है। वेलोसिटी किसी टाइम की लिखनी है, वेलोसिटी अपन यदि किसी टाइम की लिखे तो मैं एक बार लिख लेता हूँ। वेलोसिटी वो रहेगी u cos theta i cap plus u sin theta minus g t j cap. ये किसी टाइम की वेलोसिटी है। Now initial velocity है, इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, इनिशियल वेलोसिटी रहेगी u cos theta i cap plus u sin theta j cap. ये आपको दे दिया v और u। अब बोला गया है कि ये परपेंडिकुलर होगा, तो दस जस्ट आपको क्या करना है, इन दोनों को v dot u को जीरो कर दो। तो यहाँ पर मैं वैल्यू पुट कर देता हूँ। अब मैं इसका सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो अपन को पता है इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा u square cos square theta plus, इसका मैं इसके साथ मल्टीप्लाई करूँ क्योंकि जे का जे के साथ रहेगा, तो u sin theta minus g t into u sin theta is equal to g. ठीक है, अब अपन इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये आएगा, जब इसको अपन सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा, जो टाइम आएगा टी वो आ जाएगा two u divide by g sine theta.
Next question number fourth, question number fourth है, a projectile is given initial velocity of i plus two j. ये आपके पास इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, इसका मतलब आपके पास जो you x है that is 1 and u y है वो है 2। The Cartesian equation of the path, इस पाथ की इक्वेशन लिखनी है तो सिंपल सही है, एस एक्स पाथ की इक्वेशन में क्या है, basically we have to find relation between x and y. So S x that is x that is u x into t, acceleration इसका होता नहीं एक्स डायरेक्शन में इसलिए जीरो, तो एक्स का वैल्यू आ गया t, equation number 1। Now y that is S y, वो है y that is u t plus half minus ten t का स्क्वायर, तो आ गया y is equal to two t minus five t square. अब x t का यहाँ से वैल्यू रिप्लेस कर दो तो y is equal to two x minus five x square, तो ये इसका आंसर आ जाएगा, ये वाला क्वेश्चन आंसर फर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the particle is projected from the ground with initial speed of v at angle theta with horizontal. The average velocity of the particle between its point of projection and highest point of the trajectory. आपको एवरेज वेलोसिटी पूछी है जहां से इसको प्रोजेक्ट किया है, तो लेट इसका पाथ जो है वो इस टाइप से है। नाउ अपन को बहुत कहाँ का एवरेज वेलोसिटी पूछी है, इस पॉइंट से ए, ये एक हाईएस्ट पॉइंट है बी, इसके बीच में। अब देखो एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, average velocity is total displacement divide by time. Now average displacement की, यदि डिस्प्लेसमेंट की बात आती है तो डिस्प्लेसमेंट अपने पास है ये एस, तो मैं एस का लिख सकता हूँ। इधर अपन को ध्यान है ये फॉर्मूला मेरे पास रहेगा एच, और ये जो है वो है आर बाई टू। ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट हो गया मेरे पास एच का square plus R by two का स्क्वायर का root, that is our displacement. Now time of flight, तो टाइम सो ए से बी का लगेगा, टाइम ऑफ फ्लाइट टोटल नहीं निकालना है, ए टू बी का निकालना है, तो that is t by two. Now t अपन को पता है टी कितना होता है, two u sine theta divide by g, तो ये टू जी टू से टू चला गया, तो ये आ गया u sine theta by g. अब बेसिकली अपन को फाइंड करना है ये वाला एवरेज वेलोसिटी। तो एवरेज वेलोसिटी के लिए अपन क्या करते हैं, ये कर लेते हैं h का square plus R by two का स्क्वायर, और क्योंकि आपको आंसर रूट में दिख रहा है तो जो टाइम जो नीचे आएगा वो उसके अंदर लेकर जाएंगे तो ये हो जाएगा अपने पास, ये क्या है टोटल डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाई क्या करूंगा यहाँ पर, डिवाइड बाई यहाँ पर करूंगा ये वाला, तो इसके अंदर लेकर चला जाता हूँ तो ये हो जाएगा u sine theta divide by g का स्क्वायर। Now height का फॉर्मूला पता है अपन को, हाइट का फॉर्मूला होता है u square sine square theta divide by two g, और आर का फॉर्मूला यूज करना है अपन को two u square sine theta cos theta divide by g. अपन को आर के दो फॉर्मूले याद होते हैं, एक होता है u square sine two theta by g, we should avoid that formula because answer जो गिवन है वो थीटा के टर्म में, टू थीटा के टर्म में नहीं है, ठीक है। जब अपन वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे तो अपने पास आंसर आ जाएगा third. Okay, next now question number six. Question number six क्या है? A particle is projected at angle of 60 degree above the horizontal with speed of 10 meter per second. After some time, the direction of its velocity makes angle 30 degree above the horizontal. The speed of the particle at this instant is. ये एक बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। आपको बोला गया है कि इस बॉल को यहां से फेंका है, इसकी स्पीड है 10 मीटर पर सेकेंड और ये जो यहाँ पर एंगल है that is 60 degree. Now थोड़ी देर बाद में क्या बोला है कि ठीक है ये वेलोसिटी है बट इसका जो एंगल है वो यहाँ पर कितना बना रहा है, इट इज 30 डिग्री, ठीक है। अब एक बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि अब in projectile motion horizontal velocity remain constant because acceleration उस डायरेक्शन में होता नहीं है। सो जस्ट अपन क्या करेंगे, जो भी दो वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी ये वेलोसिटी है, इन दोनों के अपन हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इक्वल कर देंगे, that is cos 60 is equal to v cos 30। ये आ गया 10, ये आ गया 1 by two v root thirty by two, तो अपने पास v का वैल्यू आ गया 10 रूट थ्री, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, two car P and Q start from the point at same time in the straight line and their position are represented by, आपको ये एक्स पी दे रखा है, एक्स क्यू दे रखा है। At what time do the car have the same velocity, आपको बोला कि किस टाइम पर दोनों की वेलोसिटी सेम हो जाएगी। तो इसमें कुछ नहीं है, पहले तो इसको आप डिफरेंशिएट करो, ठीक है। तो अपने पास वेलोसिटी ऑफ पी हो जाएगा a plus two b t, equal to, अब इसको अपन डिफरेंशिएट सीधा सीधा कर सकते हैं, तो ये आ जाएगा एफ माइनस टू टी, ठीक है। अब आपको इनको इक्वल करना है तो इस टाइम को इसे लेकर आ जाओ, ये आ गया two B T is equal to F minus A. So time अपने पास आ गया F minus A divide by two B plus two T, ठीक है। तो आ गया ये two plus two B that is F minus A divide by two one plus B. तो ऑप्शन इसका हो गया third. Now question number 8, trajectory of the projectile in the vertical plane is y is equal to ax minus bx square. आपको y का वैल्यू गिवन है, sorry, okay. Question number 8, a trajectory of the projectile in the vertical plane is y is equal to ax minus bx square, where a and b are constant and the x and y are represent are respectively horizontal and vertical distance of the projectile from the point of projection. The maximum height attained by the particle and angle of projection from the horizontal are. आपको बोला है कि एक को प्रक्षेपित किया जाता है, इसका इक्वेशन दे रखा है, ये आपको दिख रहा है y is equal to a x minus b x square. आपको एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पहले अपन निकालते हैं, क्योंकि देखो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन भी अपने अलग अलग दे रखे हैं, तो अपन को पता है इक्वेशन होती है y is equal to tan theta x minus x square by r, ठीक है। तो यदि अपन कंपैरिजन करें तो अपने पास tan theta का वैल्यू आ रहा है a, तो जो थीटा रहेगा वो रहेगा tan इनवर्स ऑफ a। इसका मतलब ये दो ऑप्शन तो मेरे वैसे ही गायब हो गए, अब सिर्फ ये दो ऑप्शन है वो मुझे देखना है, ठीक है। तो एक में आ रहा है टू ए स्क्वायर, दूसरे में आ रहा है बी। अब आपको मैक्सिमम मैक्सिमम हाइट पूछिए। देखो मैक्सिमम हाइट निकालने का बहुत ईजी तरीका होता है इसके अंदर। आपको पता है मैक्सिमम हाइट जो रहेगी इसका कोऑर्डिनेट रहेगा एच आर बाई टू। तो बेसिकली मुझे आर फाइंड करना पड़ेगा। आर फाइंड करने का तरीका ये है, इस आर का कोऑर्डिनेट होता है जीरो आर जीरो, वाई यहाँ पर जीरो होता है, तो मैं जैसे इसको वाई को जीरो पुट करूंगा तो मुझे एक्स मिलेगा, वो क्या मिलेगा आर। तो यहां से मेरे पास आर का वैल्यू आ गया a divide by b, that is your b. तो मैं अब यहाँ पर आपको निकालना क्या है, मैक्सिमम हाइट। तो मैक्सिमम हाइट के लिए इधर देखो, मैं इसमें ए एक्स की जगह रखूंगा आर बाई, देखो एक्स क्या r by two, r by two कितना हो जाएगा, आर बाई टू हो रहा है a divide by two b, तो a divide by two b.
ठीक है, minus B A divide by two B का स्क्वायर। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा A square divide by four B, that is your third option. Okay, next चलते हैं ninth question. Ninth question, a projectile is fired at angle of 30 degree to the horizontal such that the vertical component of initial velocity is 80 meter per second. Its time of flight is t. Its velocity at t equal to 4 has the magnitude. इसने बोला है कि देखो, पहली बात तो इसको प्रोजेक्ट कैसे किया ढंग से देखो। आपको बोला गया है कि at angle 30 degree to the horizontal, तो इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। Such that the vertical component of its velocity, तो बेसिकली आपको ये u दे रखा है, u ये आपको दे रखा है 30 डिग्री, और ये वाला जो कंपोनेंट है वो आपके पास कितना है, it is equal to 80 metre per second. तो क्या हो गया देखो, टाइम ऑफ फ्लाइट आपको टोटल दे रखा है, तो टाइम ऑफ फ्लाइट अपन इजीली फाइंड करते हैं। टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला होता है two U sine theta divide by G, इसको अपन ऐसे भी लिखते हैं two U Y divide by G, two ये आपको दे रखा है एटी डिवाइड बाई टेन, ठीक है। तो मेरे पास टाइम ऑफ फ्लाइट आ गया सिक्सटीन, ठीक है। आपको बोला है t is equal to T by four, तो टी बाई फोर का वैल्यू आ गया फोर सेकेंड। तो बेसिकली आपको फोर सेकेंड पर पूछा है कि इसकी वेलोसिटी क्या रहेगी। अब देखो फोर सेकेंड पर इस डायरेक्शन की वेलोसिटी तो जो पहले है वो की वही रहेगी, इसका मैं वैल्यू फाइंड करता हूँ, और इस डायरेक्शन की वैल्यू वी वाई की वो रहेगी एट्टी माइनस जी, क्योंकि डायरेक्शन एक्सेलरेशन का नीचे है, जी टाइम दे रखा है आपको फोर, तो ये आ गया आपके पास फोर्टी, ठीक है। अब अपन को ये फाइंड करना है we x. We x find करने के बहुत सारे तरीके हैं। ये आपके पास थीटा दे रखा है, तो tan thirty degree is equal to V Y that is eighty divide by V X. और टेन थर्टी कितना होता है, तो यहाँ सॉल्व करेंगे तो we x का वैल्यू आ जाएगा एट्टी रूट थ्री, ठीक है। सो नेट वेलोसिटी रहेगी फोर्टी का स्क्वायर प्लस एटी रूट थ्री का स्क्वायर। तब इसको सॉल्व करेंगे तो it is approximately one forty five, जो वन फोर्टी फोर आपको दे रखा है, that is third. Okay, next Question number 10, question है, a particle start from the origin of the coordinate at t equal to 0 and move in the xy plane with the constant acceleration a in the x, uh, sorry, in the y direction. Its equation of motion is, ये आपको इक्वेशन ऑफ मोशन दे रखा है, its velocity component in the x direction. आपको बेसिकली चाहिए vx, कब, जब वो d पर हो तब, ठीक है, ठीक है। तो पहले अपन को इसको डिफरेंस अपन को दे रखा है y is equal to beta x का स्क्वायर। अपन क्या करेंगे, इसको डिफरेंशिएट करेंगे। डिफरेंशिएट करेंगे तो अपन सीधा सीधा इसको डिफरेंशिएट कर देते हैं, vy is equal to beta two x d x by d two को मैं क्या लिखूंगा, we x, ठीक है। एक बार फिर इसको डिफरेंशिएट करते हैं, तो डिफरेंशिएट करेंगे तो ये आ जाएगा ए वाई। तो आपको क्या गिवन है, acceleration alpha in y direction, इसका मतलब इसका ए एक्स है वो जीरो है, ए एक्स है वो जीरो है। तो इसको मैं डिफरेंशिएट करता हूँ, इसके अंदर मुझे लगाना ये टू बीटा, इस पर मैं लगाता हूँ चेन रूल। तो चेन रूल लगाऊंगा तो पहले एक्स का करूंगा तो ये आ जाएगा we x का स्क्वायर प्लस ये आ जाएगा two beta x a x. Now ये कितना है अपने पास, जीरो। तो आपको ये आपको दे रखा है ए वाई कितना है, अल्फा, तो अपने पास we x का वैल्यू आ गया अल्फा डिवाइड बाई टू बीटा का रूट, ऑप्शन नंबर फोर्थ, ठीक है। Next now question number 11, question number 11 क्या है, after 1 second the velocity of projectile makes angle 45 with horizontal, मतलब एक सेकेंड के बाद वो एंगल वो बना रहा है, मतलब 45 बना रहा है। तो मैं पहले इक्वेशन लिख लेता हूँ, एंगल की इक्वेशन क्या होती है, टेन थीटा का फॉर्मूला होता है v y by v x. Now v y कितना होता है, u y minus g into one divide by u x. ये 45 है तो इसको मैं 1 लिख लूंगा, तो मेरे पास इक्वेशन आ गई u y minus g is equal to u x, equation number 1। After another one more second it is travelling horizontally. अब बोला कि नेक्स्ट 1 सेकेंड बाद ये हॉरिजॉन्टली है, इसका मतलब वो 2 सेकेंड के बाद टॉप पर आ गया है, ठीक है। The magnitude of the its initial velocity and angle of projection, ये आपको बोला है। अब क्योंकि एंगल की बात आ गई तो पहले मैं इसकी बात यूज कर लेता हूँ। ये इसका टाइम ऑफ जो फ्लाइट है वो हो गया 4 सेकेंड, तो मैं 4 सेकेंड का यूज कर लेता हूँ। ये आ गया two u sine theta divide by g को मैं 10 लिख लेता हूँ, ये कट के यहाँ 2 आ जाएगा, तो 20 is equal to u sine theta, equation number 1। यहाँ पर भी मैं यूज कर लेता हूँ, ये कितना होता है, ये होता है u sine theta minus, या इसको जी कर दो, जी का वैल्यू कितना है ten is equal to u cos theta. Now u sine theta का वैल्यू कितना दे रखा है ट्वेंटी, ठीक है, तो twenty minus ten is equal to कितना हो गया u cos theta. आप देखो अपने पास यहां से इक्वेशन आ गई, ये ten is equal to u cos theta, ठीक है। अब देखो आपको बहुत सारी चीजें क्लियर दिख रही है साफ साफ, इसको मैं सब रब कर रहा हूँ, यहाँ साफ साफ दिख रहा है। यदि मैं उनको डिवाइड करता हूँ तो tan theta is equal to आ गया टू, तो टेन थीटा टू के अपने पास दो ऑप्शन है, एक ये और एक ये। दूसरा आपको वेलोसिटी फाइंड करनी है, तो आप कुछ नहीं करो, इक्वेशन वन और टू का अपन स्क्वायर कर लेते हैं, तो ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस टेन का square is equal to u square, क्योंकि sine square cos square zero हो जाएगा। डेफिनेटली you का वैल्यू ट्वेंटी से ज्यादा आएगा क्योंकि ट्वेंटी यही आ गया, तो ये इसका ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट आगे, next question number twelve, question number twelve है, a particle is projected with the certain velocity at an angle alpha above the horizontal from the foot of the inclined plane of the inclination thirty degree। आपको ये बोला गया है, ये थर्टी डिग्री है, इसको यहां से प्रोजेक्ट किया है, ये आपको एंगल दे रखा है अल्फा, ठीक है। If the particle strike the plane normally then alpha is equal to, अब ये बोला गया है कि जब ये स्ट्राइक कर रहा है तो ये ऐसे कर रहा है, यहाँ पर ऐसे। देखो इस टाइप के क्वेश्चनों को इंक्लाइन प्लेन के जितने भी क्वेश्चन आते हैं उनको करने का बहुत सिंपल सा मेथड होता है। आप इनके जितने भी क्वेश्चन होता है उसको एक्स और वाई कंपोनेंट में ब्रेक कर दो। एक्स और वाई कौन से लेना है, देखो आप इसको तो ले लो एक्स और इसको ले लो वाई। अब अपन को पता है कि जी तो लग रहा है ऐसे, तो मुझे जी के कंपोनेंट करना पड़ेंगे, तो मैं जी के कंपोनेंट कर लेता हूं। देखो ये थर्टी डिग्री है तो ये सिक्सटी डिग्री आएगा, तो ये कितना आएगा थर्टी डिग्री। तो इस डायरेक्शन में मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ ए वाई आ गया माइनस जी कॉस थर्टी और ए एक्स आ गया minus g sine thirty. First equation तो अपने पास ये तो अपन को याद रखनी है। Now velocity के कंपोनेंट करने हैं, तो वेलोसिटी का ये जो एंगल है वो आ रहा है अल्फा माइनस थर्टी। तो आपके वेलोसिटी आप जो कोई यू दे रखी है तो मैं आपको लिख सकता हूं you x कितना है, you x है u cos alpha minus thirty and u y है वो है u sine alpha minus thirty.
ये किसी भी ऐसा इंक्लाइन प्लेन का क्वेश्चन आता है तो ये करने का सबसे best way, we have to just resolve everything in x and y. Now यहाँ पर दो चीज हो रही है, जब वो उसको हिट कर रहा है तो एक तो इसका टाइम ऑफ फ्लाइट है, और उस टाइम ऑफ फ्लाइट के अंदर इसका हिट करने का मतलब है कि vx कितना हो रहा है, जीरो। तो मुझे vx का इक्वेशन जीरो करनी है in the time of flight. तो मैं पहले एक बार vx की इक्वेशन लिख लेता हूँ, फिर आपका आंसर आ जाएगा वैसे। तो vx is equal to zero is equal to ux कितना दे रखा है, u cos alpha minus thirty, ये तो इनिशियल वेलोसिटी है, minus g sine thirty into t. मैं बाकी सब रब कर रहा हूँ, ये वाला इक्वेशन एक बार रखूंगा। तो मेरे पास एक इक्वेशन आ गई ये वाली, मतलब बेसिकली इक्वेशन अपने पास क्या आ गई, मैं यहाँ लिख लेता हूँ। इक्वेशन अपने पास आ गई है u cos alpha minus thirty equal to g sine thirty into t, equation number one. और दूसरा मुझे चाहिए टाइम ऑफ फ्लाइट। अब देखो टाइम ऑफ फ्लाइट में क्या हो रहा है, टाइम ऑफ फ्लाइट के अंदर वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है, जीरो। तो एस वाई है वो है जीरो। नो एस वाई जीरो है का मतलब हो गया कि जो अपने पास इक्वेशन है वाई डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है ए वाई ये रही u sine alpha minus thirty t minus half a y कितना है जी कॉस थर्टी टी का स्क्वायर। यहां से देखोगे तो आपके पास देखो टी आ रहा है, वो टी का वैल्यू लिख लेता हूं। टी का वैल्यू आएगा देखो two u sine alpha minus thirty divide by g cos thirty. ठीक है, जब आप ये वैल्यू इसके अंदर पुट करोगे, ये टाइम यहाँ पर पुट करोगे तो अपने पास आंसर आ जाएगा फर्स्ट वाला। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत एक बढ़िया सा क्वेश्चन है। Time taken by the projectile to reach the reach from A to B is T. यहां से यहां का टाइम ऑफ फ्लाइट आपको दे रखा है T, then A B is equal to. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको यदि टेक्निकली देखें तो देखो इस क्वेश्चन करने का मेथड होता है, ऐसे तो बहुत सारे मेथड होते हैं, लेकिन ये मेथड जो मैं करा रहा हूँ बहुत इफेक्टिव और इजी मेथड है। अपन को पता है कि वेलोसिटी ऐसे यू दे रखी है, तो ये वाला जो कंपोनेंट है वो कितना आएगा, u cos 60 degree, मतलब कितना आ गया cos 60, आपको पता ही है वन बाई टू, तो ये हो गया u by two. अब बेसिकली हो क्या रहा है, जब वो इसको हिट यहां पर कर रहा है तो इस डायरेक्शन में तो वो इतने ट्रेवल किया है, इस डायरेक्शन में। ये है क्या, देखो ये है ए बी का कॉस थर्टी, इस ए बी का cos thirty is equal to ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस कैसे फाइंड करेंगे, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कितनी है, ये है u by two into T, क्योंकि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कभी चेंज होनी नहीं है, वो वैसे ही रहेगी। तो ए बी अपने पास आ गया। Now cos thirty कितना होता है, रूट थ्री बाई टू, आपके पास you to T, तो अपने पास इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा U T by three. So इसका ऑप्शन जो है वो हो गया राइट फर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट फोर्टी, फोर्टीन क्वेश्चन। देखो फोर्टीन क्वेश्चन में क्या है, with what minimum speed must be a particle be projected from the origin so that is it is able to pass through the given point 30 40। देखो आपको बोला गया है कि इसको किस वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया और स्पीड मिनिमम होनी चाहिए, स्पीड ज़्यादा नहीं चाहिए। तो स्पीड ज़्यादा नहीं चाहिए तो दो तीन चीज़ें आपको ध्यान रखकर इस क्वेश्चन को करना है। देखो जैसे एग्जांपल के लिए सपोज मैं ये वाला पॉइंट ले लेता हूँ थर्टी फोर्टी, सपोज ये वाला पॉइंट थर्टी फोर्टी लेता हूँ। अब यदि इस, मैं क्या चाह रहा हूँ कि स्पीड मिनिमम होनी चाहिए, इसका मतलब जब इस पॉइंट पर आए ना तो अब इसे ऊपर तो नहीं जाना चाहिए, because अपन को पता है कि यदि ऊपर जाएगा तो इसका मतलब स्पीड यहाँ से जो प्रोजेक्ट की है उससे इसकी स्पीड ज़्यादा है। So basically it should be highest point. Logic बहुत सिंपल सा है, यदि यहाँ क्रॉस करने के बाद ही हाईएस्ट पॉइंट अटेंड करता है, इसका मतलब यहाँ से प्रोजेक्ट किया ये मिनिमम स्पीड नहीं है, ये रैंडमली कोई भी स्पीड है। तो यहाँ से प्रोजेक्ट करना है, यहाँ से इसको पास करना है विद मिनिमम न्यूनतम वेलोसिटी, तो it should be highest point. बस इतनी सी बात है इसके अंदर, इसके अलावा कुछ नहीं है। तो देखो हाईएस्ट पॉइंट है, इसका मतलब आर बाई टू का वैल्यू आपको दे रखा है थर्टी और एच मैक्सिमम का दे रखा है फोर्टी। जस्ट अब वैल्यू पुट कर दो, आर का फॉर्मूला होता है two U square sine theta cos theta, ये आपको टू तो ही जी, ये आर का फॉर्मूला है, ये टू इसका यूज किया, ये आपको दे रखा है थर्टी, ठीक है, जो कट रहा है वो तो काट दो। और हाइट ये है U square sine square theta divide by G is equal to आपको दे रखा है 40, ठीक है। तो इससे अपना a particle is projected from the point A with velocity 4√2 at the angle of 45 with the horizontal as shown in the figure. It strikes the plane BC at the right angle. The velocity of the particle at the time of collision. आपको ये बोला गया है कि जब इसको प्रोजेक्ट किया तो यहाँ पर ये इसके BC के राइट एंगल इंसिडेंट करता है, मतलब ऐसे करता है, ठीक है। तो आपको बोला गया है कि एक्चुअली इसकी वेलोसिटी उस समय कितनी रहेगी ये, तो इसका बहुत सिंपल सा ये हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी। हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी इसकी कितनी है एक्चुअली 4, जब इसके कंपोनेंट लेंगे तो वही है। अब अपन थोड़ा यहाँ एंगल देख लेते हैं। देखो ये एंगल 60 है तो ये कितना रहेगा एंगल, ये 60, तो ये वाला जो कंपोनेंट है वो दोनों का क्या इक्वल रहेगा, तो मैं इसको लिख सकता हूँ v sin 60, तो दोनों को इक्वल कर देते हैं। 4 is equal to v sin 60 that is root three by two, तो अपने पास आंसर आ जाएगा v is equal to 8 divide by root three, answer इसका हो गया। Question number 16, A stone is projected from the ground. Its path is as shown in the figure. At which point its speed is decreasing at the fastest rate? Question में बोला गया कि किस पॉइंट पर सबसे तेजी से स्पीड में डिक्रीज होगा। वेलोसिटी में नहीं बोला है, स्पीड में बोला है। और स्पीड का आपको पता है फॉर्मूला होता है रेट ऑफ, जो स्पीड को जो चेंज करता है वो करता है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। तो अपन को पता है कि इसका एक्सेलरेशन तो हमेशा ऐसा रहेगा, इसका जो एक्सेलरेशन है वो तो हमेशा जी ऐसे रहेगा। नाउ अपन को देखना है कि पाथ के अलोंग एक्सेलरेशन किसका ज्यादा है। तो देखो आ, जैसे इसके बाद तो स्पीड इंक्रीज होने लगती है, तो इन दोनों में से ऑप्शन आएगा। सीधी सी बात है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन वहां पर ज्यादा रहेगा जहां पर स्लोप ज्यादा रहेगा, और स्लोप ज्यादा कहां पर है, ए पर, तो इसलिए ए पर स्पीड सबसे ज्यादा डिक्रीज होगी, ठीक है। Next question number 17, question number 17 है, two object A and B 100 kilometer apart are traveling towards each other on different track with same starting speed of 50 kilometer per hour, ठीक है। दोनों की जो स्पीड है वो है 50 किलोमीटर पर आवर ऐसे है। Object A accelerates at 20 kilometer per hour and the object B retards at 20 kilometer per hour. The distance covered by the object A when they cross each other. तो आपको बोला गया कि ये ऐसे जा रहा है, जैसे ये A है, ठीक है, ये B है, ये ऐसे जा रहा है, और इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो है 100 किलोमीटर।
ठीक है, ये आपको उनके बीच की डिस्टेंस दे रखी है। हाँ, इनकी स्टार्ट की स्पीड है 50, इसकी भी है 50। अब आपको बोला गया है तो ऑब्जेक्ट ए एक्सेलरेट, अब इसका तो एक्सेलरेशन हो जाता है ऐसे 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और ऑब्जेक्ट बी रिटार्ड, इसका इस डायरेक्शन में तो हो गया 20 किलोमीटर पर आवर स्क्वायर। ठीक है, जब एक दूसरे को क्रॉस करते हैं तब एक ही डिस्टेंस कितने ट्रैवल करेगा, तो इसमें अपन क्या करते हैं, you relative find कर लेते हैं। You relative हो जाएगा 100 kilometre, A relative, A relative है 0 because दोनों एक ही डायरेक्शन में, और इनको कितना ट्रैवल करना है, इनको ट्रैवल करना है 100 किलोमीटर। ठीक है, 100 किलोमीटर उनको ट्रैवल करना है, तो कितने टाइम में कवर कर लेंगे, तो अपने पास आ गया 100 इंटू टी इक्वल टू 100, तो जो टाइम लगा वो आ गया अपने पास 1 आवर। अब 1 आवर के अंदर ये कितना ट्रैवल करेगा, ए की बात, तो मैं यदि ए के लिए करता हूँ तो एस ए, इसकी खुद की स्पीड है we, time है 1 प्लस हाफ, ए आपको दे रखा है, ए है 20, 1 का स्क्वायर, तो इसको सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगा 60, that is option number 4। Okay, next question number 18, to cross the river in the shortest distance a swimmer should swim making angle theta with upstream. पहली बात तो इसके अंदर आपको ये ध्यान रखना है कि आपको अप स्ट्रीम बोला है, मतलब यदि रिवर ऐसे जा रही है तो आपको इसके साथ एंगल बोला है, ये होता है डाउन स्ट्रीम, ये होता है अप स्ट्रीम। तो क्वेश्चन में ये बोला गया है कि एक्चुअली यहाँ पर एंगल वो थीटा बना रहा है, ठीक है, ये है। तो आ, बस क्वेश्चन में एक्चुअली ये है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, ये वी, तो इसका ये वाला कंपोनेंट आ जाएगा v sin theta और ये आ जाएगा v cos theta. ठीक है, what is the ratio of the time taken to swim the cross, swim across the shortest time. Now shortest time across करने के लिए शॉर्टेस्ट टाइम में कब जाएगा, शॉर्टेस्ट टाइम के लिए वो ऐसे जाएगा, सो वो अपने पास आ जाएगा d divide by सीधा सीधा v, मतलब इसकी जो वेलोसिटी खुद ऐसे फ्लो करेगा बट जाएगा वो ऐसे, ठीक है। तो ये तो आ गया पहला वाला, ये time taken to cross in the shortest time to that in swimming across over shortest distance. अब ना शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के लिए इसको जाना पड़ेगा एग्जैक्टली सीधा ऑपोजिट। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये आपको थीटा दे रखा है, तो ये वाली वेलोसिटी है ऊपर की ओर कितनी आ जाएगी v sin theta. तो यहाँ का जो टाइम आएगा वो आएगा d divide by v sin theta, ये शॉर्टेस्ट के लिए। अब आपको इन दोनों का रेशियो पूछा है तो ऑप्शन आ जाएगा इसका सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट Rain velocity is 3 kilometer per hour in downward direction and man walk in the rain with the, uh, velocity of 4 kilometer per hour. The rain drop will fall on the man with the relative velocity of, ये एक, uh, ऐसा दे रखा है कि ये तो जा रहा है 4 मीटर पर सेकंड से और रेन गिर रही है 3 किलोमीटर पर आवर से, तो relative velocity with respect to man, तो अपन क्या करेंगे, इस मैन को रोक लेंगे, मतलब इसकी वेलोसिटी को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो 4 किलोमीटर पर आवर इधर आ गया, ये अपने पास 3 किलोमीटर पर आवर दे रखा है, रिजल्टेंट इसका आ जाएगा 5 kilometre per hour, option number first. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। Now question number 20, rain drop are falling vertically with speed of 10 kilometre. तो आपको बोला है कि जो रेन है वो ऐसे फॉल हो रही है 10 मीटर पर सेकेंड से। To cyclist moving on the straight road the rain drop appear to moving with up, यहाँ पर ये एक ऐसे जा रहा है वेलोसिटी से, so rain drop appear to coming with the velocity 20। No, इसका मतलब है कि जो रिजल्टेंट वेलोसिटी है वो कितनी है 20। सो that is 20 का स्क्वायर is equal to 10 का स्क्वायर प्लस we का स्क्वायर। तो अब इसको वी को सॉल्व करेंगे तो अपने पास आ जाएगा 10 रूट थ्री, ऑप्शन नंबर सेकेंड। ठीक है, next question number 21। Question number 21 में है a person walk up a stationary escalator in the time T one. आपको बोला स्टेशनरी मतलब, आ, आपको पता है कि यदि जैसे अपन किसी मॉल में जाते हैं तो एक एक्सेलेटर होता है जो लगातार ऐसे मूव करता रहता है। ठीक है, अब वो रेस्ट में है तो इसके पर्सन को यहाँ जाने में टाइम लगता है इसका टी वन, मतलब वो अपनी खुद की वेलोसिटी से जा रहा है वी से, तो जो टाइम टी है वो है वी उस मैन की, ठीक है, जो टाइम टी है वो आएगा L divide by velocity of man, ये आ गया फर्स्ट, इसके अपन लेंथ मान लेते हैं एल। ठीक है, अब क्या बोल रहा है, it can take him up in time two two if he remain stationary on the accelerator. यदि वो खुद वहाँ खड़ा रहता है तो एक्सेलेटर उसको टी टू टाइम में लेकर जा रहा है, इसका मतलब जो टी टू टाइम है वो है L divide by velocity of escalator that is E. ठीक है, then it के, आ, अब क्या पूछा, how much time would it take him to walk up the moving accelerator. अब बोल रहा है कि एक्सेलेटर खुद भी मूव कर रहा है तो टोटल टाइम कितना लगेगा, तो वो टाइम तो डिस्टेंस उसको एल ही मूव करनी है, that is L divide by V M divide by V accelerator. ये वी एम और we accelerator put करो तो अपने पास इसका जो आंसर है वो आ जाएगा थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट Next question number 22, two car are moving in the same direction with speed of 30 kilometre. दो कार है, ये ए है, ये बी है, दोनों सेम स्पीड से जा रही है 30 kilometre per hour, 30 kilometre per hour. They are separated from the each other by 5 kilometre, ये 5 kilometre. Third car moving in the opposite direction meet the two car after the interval of 4 minute. Now let अपन मान लेते हैं कि एक दूसरी कार है वो यहाँ से है, let is that is velocity v है, और अपन इसको रिलेटिव वेलोसिटी से करते हैं। रिलेटिव वेलोसिटी मतलब इसके रिलेटिव देखेंगे तो बेसिकली जब रिलेटिव वेलोसिटी की क्वेश्चन करेंगे तो ए रुक गया यहाँ पर, बी भी यहाँ पर रुक गया, इनके बीच की डिस्टेंस जो है वो आपको दे रखी है वन, अ, फाइव किलोमीटर, फाइव, और जो सी की स्पीड है वो हो जाएगी v plus thirty, ठीक है। तो अब इसको कितना ट्रैवल करना है, 5 किलोमीटर v plus 30, कितने टाइम में, 4 मिनट, 4 मिनट अब उनको आवर में कन्वर्ट करना है, तो ये अपने पास हो गया, आवर में कन्वर्ट कर दिया 4, ये हो गया 15, 5 into 15 minus 30 is equal to V, तो ये आंसर आ जाएगा इसका 45, ठीक है। Next, next, a bus is moving with velocity 10 meter per second on the straight road. A scooterist wishes to overtake the bus in 100 second. अब बोला कि एक बस है, एक बस है जिसकी स्पीड है 10 मीटर पर सेकेंड, ये बस है इसकी स्पीड है 10 metre per second on the straight road. A scooterist wish to overtake the bus in 100 second. If the bus is at distance of 1 kilometer from the scooter, ये अपने पास स्कूटर है उसके पास और ये डिस्टेंस है 1000 मीटर, और इसको कितने सेकंड में क्रॉस करना है, 100 सेकंड में। तो डेफिनेटली इसकी कोई स्पीड चाहिए v, तो रिलेटिव देखें तो v minus ten, इसको क्रॉस करना है 100 के अंदर, तो कितना चलना पड़ेगा, 1000, ठीक है। ये आ गया अपने पास 10, जब सॉल्व करेंगे तो v का आंसर आ गया 20, क्वेश्चन नंबर इसका आंसर आ गया अपने पास 20 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। Next, next, two train take 3 second to pass, pass one another when going in the opposite direction, but only 2.5 second if the speed of one is increase by 50%. ये बोला है कि two train take 3 second pass one another, जैसे ये ट्रेन है लेंथ एल वन, length L2, 3 second to pass one another when going in the opposite direction. ये इसकी वेलोसिटी v1 है, इसकी वेलोसिटी है v2 है। तो इसका जो टाइम का जो ले रहा है वो ले रहा है 3 सेकेंड। L1 और L2 को मैं कैपिटल L लिख रहा हूँ, तो अपने पास आ जाएगा ये v1 plus v2। तो मेरे पास यहाँ से एक इक्वेशन आ गई v1 plus v2 is equal to L by 3, equation number 1। No second क्या बोला है, if speed of one is increase by 50%, एक की 50% इंक्रीज कर देते हैं, तो मैं v1 का 50% इंक्रीज करूंगा तो अपने पास आ जाएगा 50% इंक्रीज करने पर three V one by two plus V two is equal to, अब ले रहा है वो 2.5, तो मैं इसको लिख देता हूँ five by two, equation number 2। Now इसको अपन सॉल्व करेंगे तो अपन v1 और v2 दोनों आएंगे। जैसे मैं इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो अपने पास आ गया v1 by two is equal to two divide by five minus one by three L. ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे v1 आ जाएगा, ऐसे v2 आ जाएगा। यदि दोनों ट्रेन एक ही दिशा में गति करने लगे तो एक ही दिशा में होगा तो ट्रैवल तो उसको L ही करना पड़ेगा, बट स्पीड क्या आ जाएगा one one minus V two. तो V one minus V two करोगे, वैल्यू पुट करोगे तो इसका जो आंसर है ट्वेंटी फोर्थ का आंसर आ जाएगा 15 सेकेंड। ठीक है, next, next for particle A B C D are in the motion, the velocity of one with respect to other are given as, ये आपको D C toward the north और ये सब दे रखा है। अब इसमें आपको ये डायरेक्शन दे रखी है, तो पहले तो मुझे इसका डायरेक्शन ड्रॉ करना पड़ेगा ऐसे, ये नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट, ये वेस्ट। ठीक है, ये आपको दे रखा है। नाउ इसको अपन आई जे के टर्म में कर लेते हैं, तो ये अपने पास हो गया आई, ये हो गया जे, तो दूसरी कोई दिक्कत नहीं है। Now first आपको गिवन है VDC। VDC का मतलब होता है velocity of D minus velocity of C is equal to 20 J cap. North को मैंने जे एज्यूम किया है। VBC, VB minus VC, VBC कितना है टुवर्ड the east, east है तो ये हो गया 20 I cap. And VBA, VB minus VA, वो आपको दे रखा है 20 साउथ, 20 माइनस जे। नाउ आपको पूछा है वेलोसिटी ऑफ डी ए, तो आपको पूछा है velocity of D minus velocity of A. अब देखो अपने पास इक्वेशन नंबर वन ये है, इक्वेशन नंबर टू ये है, इक्वेशन नंबर थ्री है। थोड़ा सा इनको अपन मॉडिफाइड करते हैं तो अपने पास आंसर आ जाएंगे। देखो यहाँ पर सी है, यहाँ पर माइनस सी है, तो मैं ऐसे कर सकता हूँ equation number one minus equation number two plus equation number three. अब इससे क्या होगा देखो, मतलब इक्वेशन नंबर टू का मुझे नेगेटिव करना है तो मैं यही कर लेता हूँ, ये नेगेटिव तो ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, इनको मुझे ऐड करना है। अब मैं इनको ऐड करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, देखो इनको ऐड करूंगा तो ये आ जाएगा, ये तो सब कट जाएंगे, ये ट्वेंटी जे है प्लस का, ये माइनस का, ये कट जाएंगे तो ये आ जाएगा minus twenty I cap. Minus twenty I cap मतलब वेस्ट, ठीक है, स्पीड तो वो होगी तो ट्वेंटी आपकी तरफ आ गया, ट्वेंटी वेस्ट, तो आंसर इसका है fourth. Next question number 26. A man is crossing a river flowing with velocity of 5 meter per second. He reaches the point directly cross at the distance of 60 meter in 5 seconds. His velocity in still water is. ये बोला है कि a man is crossing the river flowing with velocity of, river जो फ्लो हो रही है वो हो रही है 5 से, तो इसमें जो शॉर्टेस्ट एक्चुअली क्रॉस करा है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस में क्रॉस करने का फार्मूला होता है D U square minus V square. अब अपन वैल्यू पॉइंट कर देते हैं, ये 5 सेकेंड में पुट कर रहा है, फाइव, फाइव सेकेंड, ये 60 डिवाइड बाई वेलोसिटी का स्क्वायर माइनस 5 का स्क्वायर, ठीक है। तो अब ये आ गया अपने पास वी स्क्वायर माइनस 5 का स्क्वायर, ये आ गया 12 का स्क्वायर। जब इसको सॉल्व करेंगे तो वेलोसिटी आ जाएगी 13 मीटर पर सेकेंड, इसका आंसर आ जाएगा सेकेंड वाला, ठीक है। Next, next the greatest accelerator of the और deceleration that a train may have is a. आपको दे रखा है कि ग्रेटेस्ट एक्सेलरेशन और डी एक्सेलरेशन कितना हो सकता है, ए हो सकता है, ठीक है। The minimum time in which the train may reach from one station to other separation by distance D. आपको बोला है कि एक को यहाँ से स्टार्ट होना है और उसको यहाँ पर जाना है, और मैक्सिमम एक्सेलरेशन और वो हो सकता है, तो इसको करने का तरीका बहुत, वैसे तो इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है, S is equal to half alpha beta alpha plus beta T का स्क्वायर। जब एक जगह से स्टार्ट हो दूसरी जगह पर रुक जाए उस समय ग्राफ से भी कर सकते हो इसको, ग्राफ से करने का मेथड है, ये पहले एक्सेलरेट हो और फिर वापस डी एक्सेलरेट हो जाए, ये अपने पास ग्राफ v into T का, तो ये जो आपको तो टोटल डिस्टेंस है वो d दे रखा है। तो आप वैल्यू पुट कर देते हैं, s कितना है अपने पास d हाफ, ये हो गया a स्क्वायर, ये हो गया टू ए इंटू टी का स्क्वायर। तो सॉल्व करेंगे तो अपने पास आंसर आ जाएगा फोर्थ। ठीक है, next, next 28, two car start off to race, ये स्टार्ट ऑफ टू रेस्ट, ये टी है, खैर सॉरी, हाँ, two car start off to race with the velocity of 4 metre per second and 2 metre per second and travel in the straight line. अब ये है एक कार, ये दूसरी कार ये, इसकी स्पीड है 4 मीटर पर सेकेंड और इसकी है 2 metre per second with uniform acceleration. इसका एक्सेलरेशन है 1 मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर और इसका एक्सेलरेशन है 2 मीटर पर सेकेंड का square. If they reach the final point at the same instant, अब जैसे दोनों यहाँ पर पहुँचते हैं तो आपको बताना है कि उस पाथ की लेंथ कितनी है। तो डेफिनेटली दोनों एक ही पॉइंट से स्टार्ट हुए, इनका डिस्प्लेसमेंट सेम रहे, सेम रहेगा। तो मैं लिख लेता हूँ four T plus half one T का square is equal to two T, two T plus half two T का स्क्वायर। टाइम सेम रहेगा, डिस्प्लेसमेंट सेम है। तो देखो एक तो अपन ने अपने पास आ गया four minus two is equal to T one minus one by two, तो ये अपने पास आ गया टू, टी का वैल्यू टू, तो टी का वैल्यू आ गया 4 सेकेंड। ठीक है, नाउ आपको ये फाइंड करना है कि 4 सेकेंड में कितना तो लेंथ है, S four into four plus four का स्क्वायर डिवाइड बाई टू, तो sixteen plus eight that is twenty four, that is answer number fourth. Next, two particle, two particle start moving from the same point along the same straight line. They first move with the constant velocity v and second with constant acceleration a. मतलब एक तो कांस्टेंट वेलोसिटी v से जा रहा है, V से, और दूसरा है उसका कांस्टेंट एक्सेलरेशन है a, ये b का, ठीक है। During the time that elapsed before the second catch the first, the greatest distance between the particle is. ये बोला है कि देखो सीधी सी बात है कि ए की स्पीड पहले ज्यादा है तो ए आगे मूव कर जाएगा, तो बोला गया है कि ये कब एक दूसरे को जाकर क्रॉस करेंगे तब तक कितना डिस्टेंस होगी, तो डेफिनेटली पहले मुझे टाइम फाइंड करना है। तो इसकी तो वैल्यू ये आ गई V T is equal to half A T का स्क्वायर, ठीक है। इससे मेरे पास टी आ गया टू वी बाई ए, ठीक है। नो आपको डिस्टेंस पूछिए, डिस्टेंस किसी का फॉर्मूला यूज कर लो, वी इंटू तो टू वी बाई ए, ये आ गया two V square divide by A, two V square A, तो आंसर इसका आ गया third. A glass wind screen whose inclination with the vertical can be changed is mounted on the car. The car move horizontally with speed of 2 meter per second. A glass wind, हाँ, वापस कर लेते हैं। A glass wind screen whose inclination with the vertical can be changed is mounted on the car. The car move horizontally with speed of 2 meter per second. At what angle alpha with the vertical should the wind screen be placed so that the rain drop falling vertically downward with velocity 6 meter per second strike the wind perpendicularly? देखो बेसिकली क्वेश्चन बोला गया है कि एक्चुअली ये तो है सिक्स किलोमीटर, सिक्स मीटर पर सेकंड से रेनफॉल हो रही है और जो कार जा रही है वो हॉरिजॉन्टली जा रही है, तो मैं एज्यूम कर लेता हूँ कार ऐसे जा रही है, तो अपन इसका जब रिलेटिव वेलोसिटी करेंगे तो माइनस वेलोसिटी ऑफ कार करेंगे, माइनस वेलोसिटी ऑफ कार वो आपके पास दे रखा है टू मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब बोला गया है कि इसका जो रिजल्टेंट है वो आपके पास यदि जो मिरर लेते हो उसके परपेंडिकुलर आना चाहिए, मतलब ये ऐसे फॉलो होना चाहिए, ठीक है। तो बोला गया कि वर्टिकल के साथ एंगल कितना है, तो ये अल्फा अल्फा मान लेते हैं, ये अल्फा अल्फा, तो ये 90 माइनस अल्फा, तो ये कितना हो गया alpha. Now tan alpha is equal to क्या रहेगा सिक्स डिवाइड बाई टू, सो अब उसका आंसर आ गया सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट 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 क्वेश्चन है, a particle is moving eastward with velocity of 5 metre per second.
क्वेश्चन में a particle is moving eastward with velocity of 5 metre per second, in 10 second velocity changes to 5 metre per second north. देखो बेसिकली पहले तो जा रहा था ऐसे, ये है v initially that is 5 metre per second, v final है इस डायरेक्शन में नॉर्थ में, v final आपको गिवन है toward north that is 5 metre per second. Delta v होता है v final minus v initial, तो ये है v final, ये है v initial, इसका रिजल्टेंट आ गया ऐसे फाइव रूट टू। नो आपको पूछा एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है delta v divide by t, आपको five root two divide by ten that is one by root two. Direction आ रहा है टुवर्ड्स ये नॉर्थ और वेस्ट के बीच में, तो इसका जो ऑप्शन है दैट इज योर सेकंड। ठीक है, next next A motorboat cover a given distance in 6 hour moving downward on the river. It cover the same distance in 10 hour moving up upstream. The time take to cover the same distance in the still water. ये बोल रहा है कि यदि वो जा रहा है डाउन स्ट्रीम, मतलब वेलोसिटी ऑफ रिवर और दोनों ऐड हो रही है वेलोसिटी ऑफ मैन, तो तो वो रहता है सिक्स आवर, तो टाइम उसको कवर करना है L that is V R plus V, ये आपको दे रखा है सिक्स, और वो जब अप स्ट्रीम जाता है तो L V minus V R that is your that is given is ten. ठीक है, अब बोला है कि यदि the time taken to cover the same distance in the still water, so आपको पूछा है कि वो टाइम जिसके अंदर वो एल डिस्टेंस कवर करेगा वेलोसिटी <coughs> वी से। ठीक है, तो जब अपन इसके वैल्यू सॉल्व करेंगे, पुट करेंगे, तो इसका आंसर आ जाएगा, क्योंकि आपको सब दे रहेगा, वैल्यू पुट करेंगे तो आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव। करना कैसे, देखो इसमें करना बहुत ईजी होता है, आप इधर से कर सकते हो। आपको मैं यहाँ से जैसे इसको सपोज मैं एक बार टी वन एज्यूम कर लेता हूँ, तो इसका वैसे टी वन का तो यहाँ से कैसे करेंगे, देखो v प्लस वी आर अपने पास आएगा एल बाई सिक्स, ठीक है, उधर आ जाएगा v minus V R L by ten, इन दोनों को ऐड कर दो, अपने पास आ जाएगा two V L six plus L by ten, ये टेन है एल बाई टेन। ठीक है, <clears throat> तो यहाँ से v और ये वी एल आर आ जाएगा। Next, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a smooth square platform ABCD is moving toward right with the uniform speed v. At what angle theta must be particularly projected from A with speed u so that it strike point B? अब ये पॉइंट स्ट्राइक बी पर होना चाहिए, तो डेफिनेटली सिंपल सी बात है कि दोनों की इस डायरेक्शन की वेलोसिटी क्या होनी चाहिए, इक्वल। सो क्या करूंगा मैं, u cos theta is equal to v, तो वो उस वाले वेलोसिटी से टकरा जाएगा। आपको सिर्फ cos theta पूछा है, that is v by, uh, cos theta is v by u, तो इसका आंसर है, uh, सेकंड, that is ये वाला। Next, two stone are thrown up simultaneously from the edge of the cliff with the initial speed v and 2v, दोनों को अलग-अलग स्पीड से फेंका है। तो देखो एक को तो, एक को तो फेंका है वेलोसिटी v से, एक को फेंका है 2v से। एक तो ये पता है कि यहाँ से फेंका है तो जो पहला वाला पार्टिकल है वो नीचे जल्दी आ जाएगा, मतलब ये वाला पहला वाला पार्टिकल इधर आ जाएगा, दूसरा वाला पार्टिकल ऐसे ऊपर जाकर आएगा। तो जब तक ये फॉल नहीं होता है तब ए रिलेटिव है वो रहेगा जीरो, डेफिनेटली you relative वो रहेगा v, तो इसका जो पाथ बनेगा वो सिंपल सा बन जाएगा क्योंकि सीधी रिलेटिव वेलोसिटी है। तो मैं लिख सकता हूँ delta y is equal to V T. तो पहले तो पाथ रहेगा स्ट्रेट, जब सेकंड गिर जाएगा, सेकंड गिर जाएगा तो ए रिलेटिव अपने पास आ जाएगा जी, we relative कुछ न कुछ तो रहेगा ही रहेगा, लेट you मान लेते हैं। तो जब रिलेटिव एक्सेलरेशन हो जी हो तो उस समय जो पाथ होता है वो होता है परवलयाकार। तो एक्चुअली क्या रहेगा फर्स्ट इसका, first linearly and then parabolically. Okay, next, next 35 question, a particle move in space along the path. आपको ये जेड दे रखा है, जेड है a x cube plus b y square, d x by d t और d y by d t दोनों आपको बराबर दे रखा है, तो इसको मैं सीधे ऐसे लिख लेता हूँ, we x और वी वाई है वो है सी, और इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया ए एक्स और ए वाई तो दोनों है जीरो। तो कण का त्वरण क्या होगा, तो अपन इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो पहले अपने पास ये जाएगा वी जेड, तो आ जाएगा three a x square v x two b y v y, इनका वैल्यू पुट कर देता हूँ three a c x square plus two b c y, ठीक है। इसको एक बार फिर डिफ्रेंशिएट करते हैं तो ये आ जाएगा ए जेड, अब देखो ये आएगा three a c इसका हो जाएगा ये two x d x by d t, सीधा लिख लेते हैं अपन c is equal to two b c d y by d t c. तो मेरे पास ये आ गया six a c square x plus two b c का स्क्वायर। तो six a c square x और टू बी सी स्क्वायर, तो ये अपना ऑप्शन है फर्स्ट, तो इसका आंसर आ गया फर्स्ट। नेक्स्ट, नेक्स्ट है a horizontal wind is blowing with the velocity v toward the north east. यदि अपन इसको नॉर्थ और इसको ईस्ट माने तो इसकी जो वेलोसिटी है वो तो है ऐसे, वो कितनी है v। A man start running toward the north और इस डायरेक्शन के अंदर वो एक्सेलरेशन ए से दौड़ने लगता है। The time after which the man will feel the wind blowing toward the west, toward the east. अब देखो टुवर्ड the east उसको फील होने का मतलब है कि नॉर्थ डायरेक्शन में दोनों की वेलोसिटी सेम है, तो नॉर्थ डायरेक्शन में वेलोसिटी है, ये आपको 45 एंगल दे रखा है, तो देखो v sin 45 that is root two is equal to ये कांस्टेंट वेलोसिटी से, सॉरी एक्सेलरेशन से a into T, तो अपने पास t का वैल्यू आ गया v divide by root two a, तो ये अपने पास 36 का आंसर आ गया थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट 37, 37 है the distance between two moving particle at any time is t. ये आपको दे रखा है, अरे यार ये आपको दो पॉइंट दे रखे हैं, ये पॉइंट एक ए और ये पॉइंट है बी, ये आपको डिस्टेंस दे रखी है इनके बीच की ए। ठीक है, if v is the their relative velocity, यदि दोनों मूव कर रहे हैं तो इनकी रिलेटिव वेलोसिटी दे रखी है v1, v and v1 and v2 be the component of v along, along and perpendicular to a। इसका मतलब इस डायरेक्शन में है अपने पास v1, इस डायरेक्शन में है v2, ये भी रिलेटिव ही है। तो बेसिकली आपके अंदर जो relative acceleration sorry relative velocity आ रही है वो v ऐसे आ रहा है। अब आपको पूछा है the time when they are the close to each other, nearest कब रहेंगे, तो अपन को पता है कि ये नियरेस्ट तब रहते हैं जब ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर आ जाए, ठीक है। अब देखो मैं यदि इसको थीटा एज्यूम करता हूं तो पहले बात तो मुझे ये पता होना चाहिए कि डिस्टेंस कितनी है, तो इसका मैं ए बी है, इसका नाम मैं सी दे देता हूं। तो अपने पास जो ए सी आएगा वो आएगा ए कॉस थीटा, ए सी आएगा वो आएगा ए सी कॉस थीटा। जो टाइम लगेगा आने में, टाइम है वो रहेगा A C divide by relative velocity. Relative velocity कितनी है वी, तो ये आ गया A cos theta divide by V into cos theta. अब अपन को कॉस थीटा फाइंड करना है, तो कॉस थीटा फाइंड करने का तरीका अपन को पता है, ये अपने पास वी दे रखा है, तो v cos theta is equal to v one, cos theta is equal to v one divide by v, तो यहाँ पर लिख दिया तो a v one divide by V का स्क्वायर, तो a v one divide by V का स्क्वायर थर्टी सेवन आंसर फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट, नेक्स्ट है a particle projected from the horizontal ground at the angle theta with the speed u in the same plane of the motion, a horizontal acceleration a is exists so that projected particle return back to the point of projection, find the time of flight. ये बोला है कि एक ऐसा फेंका है इसको u से, ये एंगल थीटा है, इसका एक हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन है a, सो that कि रिटर्न होकर वापस आ जाए, तो सीधी सी बात है ये ऐसे घूमकर इसको ऐसे आना है, तो डेफिनेटली एस एक्स क्या होना चाहिए zero. Now u cos theta t minus half a t का स्क्वायर जीरो, तो अपने पास यहाँ से अपने पास टी का फॉर्मूला आ गया two u cos theta divide by a, two u cos theta divide by a, तो ये अपने पास थर्टी एट, थर्टी एट का आंसर आ गया थर्ड, ठीक है। ये क्वेश्चन है दूसरा, thirty ninth question. A particle is projected with a speed 30 meter per second at the angle of twenty-two point five, 22.5 with the horizontal from the ground as shown AB and CD are parallel to y-axis. B is the highest point of the trajectory of the path, then find the ratio of CD to AB. आपको ये जो CD है ये और AB का जो है उसका रेशियो फाइंड करने को बोला है। देखो ये टेक्निकली बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
यदि एक्सेलरेशन नहीं होता, एक्सेलरेशन कितना है जी, एक्सेलरेशन नहीं होता तो पहली बात तो यहाँ से यहाँ का जो टाइम है अपन को पता है, ये तो है तो टी बाई टू और ये टाइम है टी। यदि एक्सेलरेशन नहीं होता तो ये टोटल डिस्टेंस होती, मैं एक बार यहाँ पर डायग्राम ड्रॉ करता हूँ। सपोज एक्सेलरेशन यदि नहीं होता, ये ऐसे मूव कर रहा है, तो ये टोटल डिस्टेंस होती ए बी एच, तो कितनी होती ए बी प्लस एच, यदि एक्सेलरेशन नहीं होता तो। और ये एक्सेलरेशन नहीं होता तो पूरा का पूरा पॉइंट क्या रहता, सी डी। बेसिकली एक्सेलरेशन के कारण क्या होता है, हाफ जी टी स्क्वायर वो नीचे आ जाते हैं। तो एक्सेलरेशन के कारण अभी वो कहां पर है, इस बी पॉइंट पर। तो अपन ये मान सकते हैं कि ये जो पॉइंट है वो सिर्फ और सिर्फ किसके कारण है, सिर्फ और सिर्फ वो है हाफ जी टी बाई टू के स्क्वायर के कारण वो इतना नीचे है, ठीक है। सी डी है वो है हाफ जी टी का स्क्वायर। तो अब यदि इन दोनों को अपन डिवाइड करें तो A B divide by A C, तो ये आएगा वन बाई फोर। इन्होंने सी डी बोला तो मैं इसको सी डी लिख लेता हूँ, सी डी सी डी, तो C D divide by A B अपने पास आ गया फोर रेशियो वन। तो इसका answer first. Question number next, a particle is projected along the inclined, inclined plane as shown in the figure. What is the component of velocity perpendicular to the plane when it strike at A? जब वो यहाँ पर हिट करता है तब इस प्लेन के परपेंडिकुलर कंपोनेंट कितना है वो आपको पूछा गया है। तो देखो अपन को क्या करना है, आ, एक ऐसा क्वेश्चन थोड़ी देर पहले भी आया था तो अपन इसको कर लेते हैं। देखो इस डायरेक्शन में इसका एक्सेलरेशन मैं सीधे सीधे लिख लेता हूँ, जी साइन थर्टी, इस डायरेक्शन में आएगा जी कॉस थर्टी, वेलोसिटी इस डायरेक्शन में आ जाएगी टेन cos thirty और इस डायरेक्शन में आ जाएगी टेन साइन थर्टी। ये इसकी वेलोसिटी है। आपको बोला गया है कि इसके परपेंडिकुलर, तो बेसिकली अपन क्या कर लेते हैं, इसको तो मान लेते हैं एक्स और इसको मान लेते हैं वाई। तो अपन को ये वाली वेलोसिटी चाहिए बेसिकली कि वी वाई कितना है, बेसिक बात ये है। तो अपन पहले सबसे पहले टाइम ऑफ फ्लाइट फाइंड करते हैं। टाइम ऑफ फ्लाइट फाइंड करते हैं तो टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए क्या करूंगा मैं, S Y is equal to zero, ठीक है। एस वाई कितना है देखो, ten sine thirty that is one by two T minus half G cos thirty that is root three by two T का स्क्वायर, ठीक है, is equal to क्या करते थे अपन जीरो। अब देखो इसमें जो कट रहा है वो तो काट देते हैं, टू से टू चला गया, एक टी से ये चला गया, तो टी का वैल्यू आ गया मेरे पास ट्वेंटी जी रूट थ्री, तो basically two divide by root three अपने पास आ गया, टू बाई रूट थ्री आ गया टी। अब आपको पूछा है वी वाई, तो अब बस सिंपल सा ही है, V Y is equal to, पहले वेलोसिटी कितनी है, वेलोसिटी पहले वेलोसिटी है ten sine thirty Y direction में, तो ten sine thirty that is ten by two minus G cos thirty, cos thirty है root three by two into T that is two root three, तो ये आ गया माइनस फाइव, तो इसका आंसर आ गया फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है। Next, in the figure shown the two particle are fired simultaneously, the minimum distance between the them during the fight is. ये एक रिलेटिव वेलोसिटी से बहुत अच्छा सा क्वेश्चन बनता है। तो क्या करते हैं कि जैसे ये पॉइंट अपने पास ए है, ये पॉइंट बी है, तो अपन क्या करते हैं रिलेटिव वेलोसिटी का डायग्राम ड्रॉ करते हैं। तो रिलेटिव वेलोसिटी का डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो ये मेरे पास है ट्वेंटी रूट थ्री, ये अपने पास इधर आ जाएगा, देखो ये इसके साथ एंगल बना रहा है थर्टी, तो इसके साथ थर्टी, तो इसका मतलब ये नाइन्टी डिग्री पर आ जाएगा ऐसे, ठीक है। और ये अपने पास भी यहाँ पर आ गया रेस्ट में, ठीक है। ये वेलोसिटी है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, ये है ट्वेंटी, ठीक है। इसका रिजल्टेंट कहीं यहाँ पर आएगा, तो अपन एंगल देख लेते हैं, लेट ये वाला एंगल मैं मान लेता हूँ अल्फा, ये एंगल अल्फा मान लेते हैं, ये अपनी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ये देखो ये अल्फा रहेगा, ये नाइन ठीक है, ये अल्फा रहेगा, ये आपके पास इसको 90 दे रखा है। तो अपन सबसे पहले फाइंड कर लेते हैं कि एंगल कितना अल्फा। तो देखो टेन अल्फा, टेन अल्फा कितना है, टेन अल्फा रहेगा 20 divide by 20 root three perpendicular upon base. तो मेरे पास अल्फा का वैल्यू आ गया 30 डिग्री। ठीक है, अब आपके पास ये अल्फा आ गया, ये तो ये आ गया अपने अल्फा 30 आ गया। अब अपन को पता है कि टोटल एंगल कितना है, ये अल्फा मैंने इसके साथ अज्यूम किया है, टोटल एंगल 60, तो ये भी कितना आ गया, ये आ गया 30 डिग्री। अब आपको ये आपको 10 दे रखा है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ये है, तो इसका मैं कंपोनेंट ले लेता हूँ 10 साइन 30 that is 5, sorry 20 है, सॉरी सॉरी ये 20 है, तो 20 साइन, तो ये आ गया 10। ठीक है, तो इसका आंसर ये वाला आ गया। Next, next if time taken by the projectile to reach Q is T, आपको बोला है कि देखो एक तो यहाँ पर आपको 90 डिग्री दे रहा है, इसको यहाँ टाइम लगने में टाइम टी लगा है, तो पी क्यू की लेंथ कितनी रहेगी। तो एक तो टाइम ऑफ फ्लाइट अपन इजीली फाइंड कर सकते हैं, टाइम ऑफ फ्लाइट फाइंड करने का है, देखो इसका इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन अब याद हो गया अपन को, क्या रहेगा टेन कॉस थर्टी, इस डायरेक्शन में कितना रहेगा जी साइन थर्टी नहीं यार, theta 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 sine theta. Time of flight, तो टाइम ऑफ फ्लाइट मैं एस वाई को जीरो ले लेता हूँ क्योंकि इसको ऐसे फेंका है, तो V T minus half G cos theta T का स्क्वायर, तो टी का वैल्यू आ गया मेरे पास two V divide by G cos theta, ये तो आ गया मेरे पास टी टाइम ऑफ फ्लाइट। अब आपको पी क्यू पूछा है, तो पी क्यू का फॉर्मूला रहेगा हाफ, क्योंकि इनिशियल एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में है नहीं, half G sine theta T का स्क्वायर, तो T into T, basically T square को मैं टी इंटू टी इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि ऑप्शन के अंदर आपको एक टी टी लिखा हुआ है, तो एक टी को मुझे यहां से रिप्लेस करना पड़ेगा। तो ये आ गया मेरे पास half G sine theta T into दूसरा टी, वो है two V G cos theta. तो देखो जी से जी चला गया, टू से टू चला गया, ये आ गया V T tan theta, T V tan theta, option fourth. ठीक है, Next, next boat move with the speed 5 kilometer per hour relative to the water in the river flowing with speed 3 meter per second and having the width of 1 kilometer. The time taken around the round trip. पूरा चक्कर लगाने में, अब देखो पूरा चक्कर लगाने के लिए थोड़ा सा ध्यान रखना, ये जब जाएगा तब ऐसे जाएगा सो that कि ये यहाँ पर पहुँच सके, और जब रिटर्न आएगा तो ये खुद को ऐसे रखेगा कि वापस यहाँ आ सके। तो बेसिकली क्या हुआ, सीधा जाना और सीधा आना है, तो टाइम का फॉर्मूला होता है, जाने का तो होता है डी डिवाइड बाय, तो इसका हो गया two D divide by V square minus U square, ठीक है। तो अब वैल्यू पुट कर दो अपने पास, अपने पास आंसर दे रखे हैं है 1 किलोमीटर डिवाइड बाई ये 5 का स्क्वायर माइनस 3 का स्क्वायर, तो 2 डिवाइड बाई ये हो गया 4, ठीक है, हाफ आवर, इसका मतलब 30 minute. Next, a man can swim at the speed of 3 kilometer per hour in the still water. He want to cross 5 meter wide river flowing at 2 kilometer per hour. He keep himself away at angle 120 degree with the river flow while swimming. At what point on the opposite bank he will arrive? देखो ये आपको दे रखा है कि ये जो 3 किलोमीटर है मैन कैन स्विम, ये तो 3 किलोमीटर इसकी per hour, 3 kilometre per hour. Angle आपको 120 दे रखा है तो इसको मैं 60 मान लेता हूँ, और ये जो है स्पीड है रिवर की वो है 2 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। ये आपको जो इंफॉर्मेशन दे रखी है वो, अब देखो कुछ नहीं करना है, इस डायरेक्शन की जो वेलोसिटी है वो है 2 माइनस 3 कॉस, कॉस 60, कॉस 60 होता है 1/2, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ 1/2, तो आ गया 2 माइनस 1.5 that is 0.5। और इस डायरेक्शन में इसको टाइम का जो टाइम लगेगा वो है आपको दे रखा है 5, तो ये आ गया 0.5 इंटू 3 साइन 60, साइन 60 को मैं लिख लेता हूँ रूट थ्री बाई टू, तो ये आ गया टाइम थ्री रूट थ्री। अब आपको बोला कि वो उस डायरेक्शन में कितना देर जाएगा, तो ड्रिफ्टिंग कितनी होगी, तो है ये टाइम इनटू ये जो वेलोसिटी है वन बाई टू, ये आ गया सिक्स रूट थ्री, तो सिक्स रूट थ्री इसका आंसर हो गया।
नेक्स्ट, ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है। Stone is released from the elevator going up with the acceleration A, the acceleration of the stone after the release. जब स्टोन को रिलीज करेंगे तो इस पर सिर्फ ग्रेविटी लगेगी, इसलिए इसका एक्सेलरेशन सिर्फ क्या रहेगा, जी के बराबर। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, six particle situated at the corner of the regular hexagon of side A. ये आपको रेगुलर हेक्सागोन दे रखा है। Each particle maintain the direction toward the particle at the next corner. ये बोला गया कि पार्टिकल ये है वो इसकी तरफ जा रहा है, ये वाला पार्टिकल ऐसे जा रहा है। Calculate the time particle will take the meet each other. तो देखो इसमें क्या कॉन्सेप्ट होता है, कॉन्सेप्ट ये होता है कि इनकी एक दूसरे को अप्रोच कर रहे होते हैं, तो अपन को वेलोसिटी ऑफ अप्रोच फाइंड करनी होती है। ये आपको पता है एंगल रहेगा 60 डिग्री, तो इस वेलोसिटी का ये वाला कंपोनेंट आ जाएगा v cos 60 that is v by two, और ये इसको अप्रोच कर रहा है v से, तो वेलोसिटी ऑफ अप्रोच होगी v minus v by two that is v by two. अब इसको अप्रोच कितना करना है, a कितने अप्रोच से a टाइम t, वो आ गया अपने पास two a divide by v, तो 46 का आंसर आ गया अपने पास first. Next, a boy standing on the long platform car throw a ball straight upward. The car is moving on the horizontal road with the acceleration and projection velocity in the vertical direction is 9.8. How far behind the boy will boy will the ball fall on the car? Question में बोला गया है कि जहां बॉय खड़ा है उससे कितनी पीछे बॉल गिरेगी, आपको ये क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, तो इसको भी अपन जब आ, देखते हैं रिलेटिव वेलोसिटी से, क्या बोला है, इसकी एक्सेलरेशन है 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो जब ये ऊपर फेंका है, जब इसको ऊपर फेंका है तो इसकी वेलोसिटी कितनी के ऊपर है, that is 9.8, तो टाइम ऑफ फ्लाइट आ जाएगा टू you by जी, तो अपने पास आ गया 2 सेकेंड इसका टाइम ऑफ फ्लाइट, क्योंकि आपको वर्टिकल वेलोसिटी दे रखी है, तो वर्टिकल वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दोनों के बराबर रहेगी जब फेंके तब। तो अब आपको बोला पीछे कितना गिरेगा, तो इसमें यदि मैं हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में देखूं तो ए रिलेटिव है वो है 1, we relative जो है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वो है 0, तो अब बस इतना सा करना रह गया, हाफ 1 2 का square that is 2 kilometre. Answer is first. Next, a ant is at the corner of the cubical room of side A. एक आपको ऐसा क्यूबिकल साइड दे रखा है ऐसे, The minimum time taken to reach the farthest corner of the cube. ये बोला है कि एक कोई आंट है उसको यहाँ से यहाँ पर जाना है तो मिनिमम टाइम क्या रहेगा। तो पहली बात तो ये है कि जो छींटी है वो आंट है वो उड़ नहीं पाएगी, तो इसको जो ट्रैवल करना पड़ेगा वो ऑन the, अ, जो अपने पास सरफेस है उसके ऊपर मूव करना पड़ेगा। एंड शॉर्टेस्ट क्या बोला है, मिनिमम टाइम। अब मिनिमम टाइम में स्पीड तो इसकी फिक्स है, इसका मतलब उसको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ट्रैवल करनी पड़ेगी। नाउ शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए इसको स्ट्रेट पाथ मूव करना पड़ेगा। और इस, इस क्वेश्चन को करने का एक सिंपल सा तरीका है और अच्छा सा तरीका वो मैं बताता हूँ आपको। मैं इसको A B C D E और एफ मान लेता हूँ। क्वेश्चन करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो सरफेस है इसको मैं ऐसे ओपन कर रहा हूँ, मतलब ये ऐसे है, ऐसे, ये मेरे पास बी है, ये मेरे पास ए है, ये सी, ये डी, सी और ई, सॉरी ये है सी और ई, सॉरी सी डी है भाई, सी डी, और उसको पहुँचना है एफ और ये है ई। मतलब क्या है, जो ऐसे सरफेस उसको मैंने सरफेस ऐसे कर दिया, तो अब उसको शॉर्टेस्ट पाथ करना है तो हमेशा स्ट्रेट मूव करेगी, तो ये मूव ऐसे करेगी तब वो यहाँ पर पहुंचेगी। ये 90 डिग्री है, ये आपके पास क्या दे रखा है टू ए, ये कितना है अपने पास ए, तो डिस्टेंस जो ट्रैवल करेगा वो करेगा रूट फाइव ए। ये होती है मिनिमम डिस्टेंस यदि उसको बिना उड़े जाना है तो। तो टाइम कितना लगेगा, root five A divide by U, तो ऑप्शन इसका आ गया third. Next, a object is projected with velocity 5i 20j, sorry 15i plus 20j. Consider x along the horizontal and y vertical angle made by the velocity vector with the 1 second. तो ये एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। Tan theta vy upon vx, that is 20 minus 10 80 v minus divide by vx, vx कितना है 15, तो आ गया 10 by 15 that is 2 by 3। तो इसके पास 49 का जो आंसर है वो आ गया ये वाला, ठीक है। Next, A flag is mounted on the car moving due north with the velocity of 20 kilometer per hour. Strong wind are blowing, uh, due east with velocity of 20 kilometer per hour. The flag will point in direction. देखो जो फ्लैग होता है वो वेलोसिटी के ऑपोजिट में, जो रिलेटिव वेलोसिटी होती है उसके ऑपोजिट में फ्लो करता है, ठीक है। तो क्या बोला है, mount car is moving north, जो कार है वो नॉर्थ में जा रही है, ऐसे ये वेलोसिटी ऑफ कार है, and strong wind are blowing due to east, और जो हवा का जो फ्लो हो रहा है वो ऐसे हो रहा है ईस्ट, ठीक है। तो बोला गया कि फ्लैग कौन से डायरेक्शन में फ्लो करेगा, तो देखो सिंपल सही है, इसके कारण फ्लैग इसका ऑपोजिट डायरेक्शन में ट्राई करेगा तो इस डायरेक्शन में, और विंड के कारण वो ऐसे मूव करेगा तो इसके ये इस डायरेक्शन में आ जाएगा, तो आंसर आ गया साउथ और ईस्ट, ठीक है। तो ये अपने क्वेश्चन थे वो तो हो गए कंप्लीट। अब अपन इसके करते हैं इंटीजर। हाँ, अब अपन करते हैं इंटीजर। क्वेश्चन है, a particle is projected with velocity of 2 root a g so that it just clear two wall of equal height a which are at distance 2a apart. Find the time of the passing between the wall. तो क्वेश्चन ये है, इस क्वेश्चन को बहुत प्रॉपर वे से बनाना। यहाँ से ए हाइट की दो वॉल है, ए हाइट की, यहाँ से आपने इसको प्रोजेक्ट किया है और आपको बुलाया है कि इसके बीच का ये टाइम कितना रहेगा, ये आपको सेपरेशन दे रखा है टू ए। थोड़ा सा कैलकुलेटिव है बट देखो इसको मैं यहाँ पर मान लेता हूँ कि वेलोसिटी है you x, ये अपने पास है यू वाई. या ओवरऑल मैं यदि यहाँ की वेलोसिटी करूँ तो यहाँ की वेलोसिटी मुझे गिवन है टू ऑफ ए जी। तो इस पॉइंट पर मेरे पास दो वेलोसिटी होगी, इसमें ए का डायग्राम बना रहा हूँ, इस ए पर मेरे पास दो वेलोसिटी रहेगी, we x, इसको तो मैं लिख लेता हूँ you x because वो तो चेंज होनी नहीं है, और इस डायरेक्शन की वेलोसिटी हो जाएगी वी वाई. देखो यहाँ की जो नेट वेलोसिटी है इसको अपन लिख लेते हैं वी वाई स्क्वायर प्लस, देखो ये तो है वी वाई, यहाँ पर है you x का square is equal to, velocity find करने का तरीका क्या है, यहाँ की वेलोसिटी we square है तो इस पॉइंट की velocity is equal to U square जो पहले अपने प्रोजेक्ट किया था two root of a g का square minus two g height आपको दे रखी है ए, तो ये हो जाएगा फोर, तो ये हो गया टू ए जी। ये एक अपने इक्वेशन नंबर <clears throat> वन यूज करेंगे अपन इसको। एक तो ये याद रखना है, यहाँ देखना वी why you x का square is equal to two a g है, ठीक है। अब बेसिकली अपन को इसके बीच का टाइम पूछा है, तो देखो टाइम, <clears throat> लेकिन अपन यदि इस क्वेश्चन को यहीं से करें तो ये अपने पास वेलोसिटी है you x और ये अपने पास वेलोसिटी दे रखी है वाई, और बेसिकली रेंज गिवन है टू ए, तो रेंज का फॉर्मूला होता है two a is equal to Velocity, horizontal velocity u x into t. T, T कौन सा रहता है? टी होता है जो टाइम ऑफ फ्लाइट की अपन इस लेवल का मान ले तो ये आएगा two v y divide by g, तो आ गया two v y by g. तो मेरे पास <clears throat> ये इक्वेशन आ गई। देखो ये आपको रेंज दे रखी है, टू से टू चला गया, ये आ गया a g is equal to u x v y, equation number two. देखो अपने पास अब दो इक्वेशन आ गई, वी why you x का स्क्वायर, ये you x और वी वाई दोनों आ गई। इन दोनों को सॉल्व करोगे, दोनों को सॉल्व करते अपने पास we x आ जाएगा। बेसिकली मुझे क्या वी वाई चाहिए, ये दो इक्वेशन है, वी वाई चाहिए, वी वाई का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करूंगा, जब मेरे पास इसको वैल्यू टू पुट करूंगा तो मेरे पास इसका आंसर आ जाएगा फोर सेकेंड। यूज किसको करना है, इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को। ए का वैल्यू गिवन है, जी का वैल्यू गिवन है, ठीक है, ए का वैल्यू गिवन है, जी का इक्वेशन गिवन है, दोनों वैल्यू पुट करो, आपके पास आंसर आ जाएगा। Next, next, a particle move along the parabolic path y is equal to minus 9x square in the such a way that x component of velocity remain constant. Basically जो vx है वो है कांस्टेंट, ax है वो है जीरो, ठीक है। नाउ इसको अपन डिफरेंशिएट करते हैं। एक्चुअली आपको क्या पूछा है, फाइंड द एक्सेलरेशन, तो vy is equal to minus eighteen x, इसको फिर कर देते हैं eighteen into v x a y minus eighteen x का we x square, ये कितना हो गया zero, a y minus eighteen one by three का स्क्वायर, आंसर इसका टू। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, एक ground to ground ground projectile is at point A at t equal to three. वो बोला है कि एक पॉइंट ए है, वहां पर वो है टी बाई थ्री पर एंड फाइव टी बाई सिक्स पर है बी पर। तो मैं एक रैंडमली बना लेता हूँ यहाँ पर बी पॉइंट, ये है फाइव टी बाई सिक्स। इनके बीच की हाइट का डिफरेंस पूछा है, तो देखो मैं इसको मान लेता हूँ एच वन, इसको एच टू, तो H two minus H one आपको पूछा है। एच टू का formula u sine t five t by six minus half g five t divide by six का स्क्वायर, minus u sine theta t by three minus half g t by three का स्क्वायर। ठीक है, ये अपने हाइट का डिफरेंस आ गया, ये आ गया। अब देखो कॉमन लेते हैं, वो तो ले लेते हैं, u sine theta five divide by six minus one by three t minus half g five by six का स्क्वायर माइनस वन बाई थ्री का स्क्वायर, इस पूरे का क्या आ गया, टी का स्क्वायर। Now अपन को टी को रिप्लेस करना है या you sine theta को रिप्लेस करते हैं। टाइम का फॉर्मूला होता है two u sine theta divide by g. तो अपन you sine theta को लिख सकते हैं क्योंकि आंसर टी की टर्म में है, तो you sine theta अपने पास हो गया g t divide by two. तो यहाँ पर अपन लिख लेंगे g t divide by two. ठीक है, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा, जब इसको पूरा सॉल्व करोगे, सॉल्व आप कर लेना इसको, तो आ जाएगा g t square divide by twenty four. ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग इसका आंसर आ जाएगा। Next, next, a ball is thrown from the ground to clear the wall 3 meter high at the distance of 6 meter and falls 18 meter away from the wall. The angle of projection of wall is. देखो ये आपको बोला गया है कि एक प्रोजेक्टाइल करते हैं ग्राउंड से, एक क्लियर है वॉल ऑफ 3 मीटर हाई, आपके पास ये 3 मीटर दे रखा है, यहाँ से आपके पास 6 मीटर दे रखा है, ये इसको क्लियर करते हुए इससे, इससे पीछे कितना गिरना है इसको 18। आपको ये थीटा पूछा है तो सिंपल सा क्वेश्चन है, y is equal to क्या करेंगे अपन, tan theta x minus x square divide by r। देखो y का वैल्यू है 3, tan theta अपन को फाइंड करना है, x दे रखा है 6 माइनस थर्टी सिक्स, ये हो गया 24। ठीक है, <clears throat> इसको सॉल्व करेंगे तो अपने पास आ जाएगा tan theta equal to two by three. Next, next two particle P and Q simultaneously start from a point A, यहां से स्टार्ट करते हैं, 15 से 20 मीटर पर सेकेंड से P and Q. Two particle move with the acceleration equal in magnitude but opposite in direction. When velocity of P is 30 meter per second, then velocity of is. अब बोला है कि इसकी वेलोसिटी, देखो वेलोसिटी बढ़ा नहीं तो इसका एक्सेलरेशन ऐसा रहेगा, तो डेफिनेटली इसका जो एक्सेलरेशन है इसके ऑपोजिट रहेगा। नाउ अपन को क्या बोला कि इसकी वेलोसिटी जब कितनी हो जाए, वेलोसिटी ऑफ 30 मीटर पर सेकेंड, तो मैं क्या करूंगा 30 is equal to 15 plus 80, 18 का आ गया 15, ठीक है। अब इसकी वेलोसिटी पूछी गई 80, तो ये करेंगे तो आ जाएगा 5 metre per second. Next, velocity of the projectile at the initial point A, initial point पर आपको वेलोसिटी गिवन है, इस डायरेक्शन में है वेलोसिटी, इस डायरेक्शन में आपको वेलोसिटी दे रखी है 2, इस डायरेक्शन में दे रखी है 3। Its horizontal velocity at point B, तो इस पॉइंट में हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी वो क्यों रहेगी, that is 2 metre per second. Next, gun fire two bullet at 60 degree and 30 degree with the horizontal, the bullet strike the same horizontal distance, the ratio of maximum height. तो देखो रेंज सेम है, इसका मतलब यह है कि इसका you same है, ठीक है, तो height is directly proportional to sine square theta. Value put करना, इसके अंदर आपको आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, projectile is projected with initial velocity then horizontal range is, तो इसकी ये वेलोसिटी है तो पहले टाइम ऑफ फ्लाइट हो जाएगा अपना two U Y divide by G, that is 2 8 10, that is 1.6। Range का फॉर्मूला होता है हॉरिजॉन्टल मतलब you x, you x है 6 into 1.6, that is 9.6। Next, next question है, two ball of same mass are projected with the same speed, one vertically upward and other at angle 60 degree with the vertical, the ratio of their potential energy. देखो इसको जो प्रोजेक्ट किया है वर्टिकल के साथ आपको एंगल दिया है इसका, ये 60 डिग्री, तो ये एंगल जो रहेगा इसका रहेगा 30 डिग्री, तो पोटेंशियल एनर्जी जो होता है वो होता है एम जी एच, तो that is directly proportional to H, और एच जो होता है वो है साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। Next, Next, equation of motion of the projectile आपको गिवन है, वेलोसिटी गिवन है, वैसे उसका कोई यूज नहीं है। What is the range of the projectile, तो रेंज ऑफ द प्रोजेक्टाइल अपन क्या करेंगे, मैं इसको लिख लेता हूँ, y is equal to twelve, x common ले लिया, minus five divide by twelve into nine x का स्क्वायर, तो रेंज होगी twelve into nine divide by five, ठीक है। Next, a projectile is fired from the level ground at the angle theta above the horizontal, the elevation angle phi, देखो आपको बोला है एलिवेशन एंगल, एलिवेशन एंगल का मतलब होता है कि आपने यहाँ से प्रोजेक्ट किया और हाइट से देख रहे हैं यहाँ से, तो ये जो एंगल होता है इसको एंगल ऑफ एलिवेशन बोलते हैं, ठीक है। इसको फेंका कैसे था, थीटा से, तो मैं टेन फाइव ये क्या रहेगा, ये हाइट रेंज कितनी, ये कितना रहेगा, हाईएस्ट पॉइंट से देख लें ये कितना रहेगा, R by two, R by two that is two H by R, ठीक है। तो एच और उसका वैल्यू पुट करना, आपके पास आंसर आ जाएगा। Two particle are thrown horizontally in the opposite direction with velocity u and 2u from the top of the top height over the time after which the their radius of curvature will be mutually perpendicular. आपको बोला गया है कि एक को ऐसे फेंका है u से, दूसरे को ऐसे फेंका है 2u से, तो किस समय इनका रेडियस ऑफ कर्वेचर 90 डिग्री पर हो जाएगा। मतलब ओवरऑल पूछना चाह रहा है कि किस टाइम पर वेलोसिटी एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो जाएगी। तो इसकी वेलोसिटी मैं लिखूँ तो माइनस यू आई कैप, मैं नीचे को पॉजिटिव ले रहा हूँ तो इसलिए G T J cap dot product two U I cap plus G T J cap, zero करो, आपके पास टाइम आ जाएगा। Next, two train each hundred meter sorry 50 meter long are travelling in opposite direction with velocity 10 meter per second and 15 meter per second. Time to cross, तो टाइम टू क्रॉस ये हो गया 100, relative velocity 10 plus 15, you will get answer. Next, two 10 meter train moving due to north at the 20 meter per second. The small body is flying due south a little above the train with a speed of 5 meter per second. Time taken, तो ये एक दूसरे को ऑपोजिट जा रहे हैं तो 210 डिवाइड बाय वेलोसिटी ऐड हो जाएगी 15 5, आंसर आ जाएगा 7। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, a police jeep is chasing with the velocity 50 kilometre per hour, a thief in another jeep. देखो ये एक पुलिस की जीप है जिसकी खुद की स्पीड है 55 किलोमीटर पर आवर और एक दूसरी जीप है जिसकी स्पीड है 153 kilometre per hour. A police fire bullet with muzzle velocity. अब यहाँ से एक जो वेलोसिटी बुलेट की है वो है जो गन से बाहर निकले उस समय उसकी स्पीड है 180 मीटर पर सेकेंड। तो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में इसकी स्पीड हो जाएगी, ध्यान से देखना, 1545 प्लस 180 इंटू फाइव बाई एटीन। ये मैंने सबको, सॉरी ये आपको दे रखा है, इसको मैं कन्वर्ट करना है मीटर पर सेकेंड में। 45 इंटू फाइव बाई एटीन प्लस 180, ये तो इसकी वेलोसिटी है, इसकी वेलोसिटी आपको दे ही रखी है, पर इसको भी आपको करना पड़ेगा 155 बाई एटीन। अब बोला है कि इसको कितने से हिट करेगी, तो डेफिनेटली ये माइनस ये करेंगे तो 180 इसमें से ये करेंगे तो अपने पास आ जाएगा 45 माइनस 153 फाइव बाई एटीन, ये आ जाएगा 150 मीटर पर सेकेंड। आपको आंसर किलोमीटर पर आवर में पूछा है तो इसको वापस कन्वर्ट कर देना 150 eighteen by five. Next, a boat is sent across the river with the velocity of 8 kilometer per hour. If the resultant velocity of boat is 10 kilometer per hour, then the velocity of river is. उसको क्रॉस भेज रहे हैं, आपको बोला है if the resultant velocity of 8 then velocity of river is. तो देखो ये अपने वेलोसिटी ऑफ रिवर मान लेते हैं, इसको यहाँ से आपको 8 से भेजा है, यहाँ रिजल्टेंट आ रहा है इसका 10, तो क्या करेंगे v का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर इक्वल टू 10 का स्क्वायर। नेक्स्ट, नेक्स्ट है height y and the distance x along the horizontal plane of, of the projectile on the Cartesian planet are given by a. The velocity of the, आपको पूछा है वेलोसिटी, तो वेलोसिटी के लिए भी मैं क्या करूंगा, सबसे पहले vy, vy रहेगा 18 minus ten t, sorry eight eight eight, eight minus ten t, v x रहेगा 6, इनिशियल पूछा, इनिशियल पूछा है तो यू वाई कितना हो जाएगा 8। अब उनको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 8 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर का रूट। नेक्स्ट, Next 18 question, the greatest height to which the man can throw a stone is h. देखो मैक्सिमम कब फेंक सकता है, जब ऊपर फेंके तब, तो एच का स्क्वायर आ गया u square divide by two g. The greatest distance to which he can throw, अब वो बोला है कि मैक्सिमम रेंज, तो मैक्सिमम रेंज कब रहेगी, जब एंगल 45 रहेगा, तो आर का फॉर्मूला क्या रहेगा, you square by जी, ठीक है, कंपेरिजन करना, इसका आंसर आ जाएगा। 19, in the figure two projectile are fired at the same time, the initial speed of the left side projectile for the two projectile to hit the middle air is. आपको बोला है कि ये तो आपको वेलोसिटी दे रखी है, ये आपको दे रखी है वेलोसिटी 20 मीटर पर सेकंड, बोला है कि ये ग्राउंड में हिट करना चाहिए, तो डेफिनेटली वी वाई वेलोसिटी दोनों की सेम होनी चाहिए, तो v sine 60 degree is equal to 20 root two, value put करो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है a staircase contain 3 step each 10 centimeter high and 20 centimeter wide shown in the figure. What should be the minimum horizontal velocity of the moving ball the uppermost plane so as to hit the directly the lowest plane? इन्होंने बोला है कि मिनिमम वेलोसिटी कितनी हो, तो देखो इस पर हिट करना है तो मिनिमम वेलोसिटी के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मिनिमम वेलोसिटी के लिए पार्टिकल को यहाँ से जाना पड़ेगा, मतलब ये तो इसकी रेंज रहेगी। अब आपको एक विड्थ कितनी दे रखी है, विड्थ 20, तो रेंज होगी 40 सेंटीमीटर और हाइट होगी इसके अंदर 10 और 10 ये 20। तो टाइम का फॉर्मूला है टू एच बाई जी और रेंज का फॉर्मूला है you into T. Range है 40 सेंटीमीटर, आपको यू पूछा है, टी का वैल्यू है 220 डिवाइड बाई जी, तो यहाँ पर पुट करोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा। तो इसके साथ ही अपना ये, आ, पेपर खत्म होता है। Thank you, bye bye, take care, जय CLC.